सो हेलो दोस्तो वेलकम बैक टो नीव वीडियो और आज उन करने वाले है सामसंग के सुपर फास्ट वायरलेस चार्जर का रिव्यू जो कि 15 वाट का आउटपुट देता है दोस्तो और इस वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तो कि चार्जर कैसे परफॉर्म करता है आपक इस प्रोडक को लेने वाले हो या फिर लेने का सोच रहे हो जरुर से इस वीडियो को देखके जाना ताकि आपको हर चीजे ख्लीर हो जाया है तो मेरे ना में आभर से दुस्तो इस वीडियो को फटाफ़ट चालु करते हैं सो सबसे पहले बैचे देखे आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा, super fast wireless charger यहां पर Samsung इसे बोलता है, but actually 15 watt का ही output देने वाला है, maximum output जो है 15 watt का देने वाला है, यह peak जो output होता है, यह 15 watt का देने वाला है, और पीछे साइड देखे तो यहां पर Galaxy phones and buds देखने को मिलता है, जिसका मतलब है, आप smart watches को charge यहां पर नहीं कर पाएंग कि iPhone का ही photo लगा दिया इन्होंने, खेर हम बात करें तो यहां पर compatible devices में Galaxy S22 ही देखने को मिला है, लेकिन यहां पर मैं S23 के साथ इसको test करने वाला हूँ, S23 इस charger के launch के बाद launch हुआ है, तो इसलिए यहां पर आपको देखने को नहीं मिला है, साइड में अगर आप देखोग तो आपको यह Amazon पे 3100-3200 का देखने को मिल जाएगा, सली अपने product को निकालते हो, product को निकालने के बाद ऐसा कुछ देखने को मिलता है, यहां पर आपको सबसे पहले ऊपर यह paper type का देखने को मिलेगा, इसको हम फटा-फट हटाते हैं, तो यहां पर हमारा main product वह निकलता है और काफी अच्छा मुझे sizing इसके देखने को लगी, और color भी काफी अच्छा, और साथी साथ बात करें, इसके नीचे आपको एक fan देखने को मिलता है, जो fan आपके phone को cooling करने में help करने वाला है, मतलब कि आप charge करोगा, तो यहां पर आपको fan की help से air intake होगा, और आपके phone को cool रखेगा यह, और इस charger में यहां पर देख सकतों, यहां पर छोड़े-छोड़े दो symbols बने हुए, एक तो phone के लिए बना है, और एक Samsung के wireless charging earbuds, या किसी भी wireless charging earbuds को आप इसे charge कर सकते हो, उसके लिए बना है, इस charger में आप ए ग्रूव देख रहे हो, यह सारे grooves जो side में बने हुए यह spacing जो बनी है, यहीं से आपको air flow होती हुए दिखेगी जब आप अपने phone को इस पे charge करेंगे, और साथ से यहां पर आपको type C port देखने को मिलता है, यानि के cable और charger इसमें आपको साथ देखने को नहीं मिलता है, cable charger आपको अपने phone का ही charger यूज़ करना पड़ेगा, वो जो Spigen का case भी लगा हुआ है, तो यहां पर practical चीज है हम देखने वाले हैं, because maximum लोग case में ही phone को use करते हैं, तो हम इसमें case लगा के charging करने वाले हैं, उसमें हमको practicality देखने को मिलेगी, क्या यह phone overreat होता है, क्या आप case के साथ यह से charge कर पाऊगे, क्या slow charging होती है, क्या होता है, कुछ में आपको इस वीडियो में बताऊंगा, so जैसा कि आप लोग देख पा रहो हो, यहाँ पे 54% यहाँ पे battery का percentage आपको देखने को मिला है, तो 54% हमारा phone charge है, और यहाँ पे temperature अगर देखें फोन का, so back side में 36.7 degree temperature यहाँ पे आपको देखने को मिला है, जो कि surface temperature हमारे phone के back, 36.7 degrees यहाँ पे normal temperature यहाँ पे देखने को मिला है, और front side की बात करें, तो यहाँ पे 37.3 degree यहाँ पे temperature देखने को मिला है, और अपने wireless charger को चेक करें, तो यहाँ पे wireless charger का जो temperature है, वो 32 degrees देखने को मिला है, तो हम क्या करने वाले, simply अपने phone को ऐसे ही place करेंगे, और देख सथ आप लोग यहाँ पे charging on हो गई है, और साथ ही साथ यहाँ पे red light यहाँ पे देखने को मिलती है, जब भी भी अपना phone चार्ज होता रहेगा, तो यहाँ पे red light जलती रहेगी, 54 पे हमने लगाया है, और साथ ही साथ में आपको यहाँ पे timer on कर देता हो, और starting में आप लोग द तो 36.3, 39.1 degrees, 38.8 degrees, 39.2 degrees, तो मतलब मिला जो लागे 38-39 degrees यहाँ पे temperature आपको अभी phone का देखने को मिला है, after 10 minutes, so मैंने इसे दुस्तो छोड़ दिया charge होने के लिए, almost 50 minutes होने को आ गया है, और हमारा charging percentage 76% है, और यहाँ पे हम क्या करने वाले है, अपने phone के screen को check करेंगे, तो यहाँ पे हमारा जो temperature वो 38.6 degrees, जो कि almost उतना ही है जितना हमने पिछली बार चेक किया था, 39.2 आ रहा है, 38, 39, अभी भी एकदम constant है, मतलब कि phone के temperature को यह बढ़ने नहीं दे रहा है charger, तो यह perfect आपको देखने को मिला है, 40 degrees भी हमारा कहीं कहीं देखने को मिला है, तो आप temperature increase होते हुए नहीं देखेगा, मतलब heating issue आपको बहुत जादा देखने को नहीं मिलेगी, और हम लोग आ गया है, almost almost 1 hour के timing पे, और हमारा charging percentage है, 79% के आसपास ही है, और एक घंटे होने को आगे हैं दुस्तों, और अब अगर हम temperature चेक करें, तो 38.7 degrees, middle में आपको phone के देखने क temperature, तो मतलब कि 38 degrees, 39 degrees के आसपा temperature, यानि कि आपने देखा कि overall एक घंटे के time period में, यह जो temperature है, वो बहुत जादा increase नहीं हुआ, यानि कि काफी constant temperature देखने को मिला है, तो मतलब कि बहुत जादा heat यह नहीं हो रहा है, तो चलिए हम लोग phone को फटा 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 लेते हो, और दे temperature मिला है, यानि जिस temperature पे हमने start किया था है, वहाँ से एक या दो डिग्री ही increase हुआ है, और हम charger के temperature को देखें, तो 38.5 degrees यहाँ पे देखने को मिला है, यानि कि बहुत अच्छे तरीके से यह maintain करके रखा हुआ है, और आपको यह चीज भी ध्यान देना है, कि आपको यह phone का glass pack नहीं है, यह आपको जो मैंने cover लगा के रखा, उस कारेड भी यह बहुत ज्यादा गया है, जो कि बहुत ज्यादा भी नहीं कहेंगे, आप 40 degrees, तो आप समझ सकते हूँ कि चार्जर काफी अच्छे से काम करा, और cooling भी आपको अच्छी देखने को मिल नहीं है, तो जैसा क करता है कि इस से ज्यादा temperature आपका phone का ना जाए, अब बहुत लोगों को complaints हो सकती है कि यह overheat हो रहा है क्योंकि depend करता है आप कि इस region में रह रह रहे हो, आपके room का temperature क्या है, यहाँ पे हमने testing किया, तो यहाँ पे हमारे room का temperature 28-30 degrees के आसपास यहाँ पे घूम रहा था, और phone और इस wireless charger के बीच में, जिसकी वज़ा से यहाँ पे आपको cooling थोड़ी सी अच्छी देखने को मिलती है, और साथ सी साथ fan के वज़ा से cooling भी अच्छी हो जाती है, so I hope दोस्तो आपको जितनी भी doubts से इस wireless charger को लेके आपको clear management कर दी होंगे, अगर कुछ छूड गया दोस्तों आप जरूर से comment section में comment कर सकते हो, और वहाँ पे हम इस चीजों को discuss कर लेंगे, तब तक लिए जस्तों इस वीडियो को like करेगा, चैनल को subscribe करेगा, और इस वीडियो को जरूर से अपने दोस्तों के साथ सेहर करेगा, मैं मिलतों आपको next video में, ऐसी और amazing tech videos देखते रिने के ल देखते रिये, तब तक लिए टेक केर, गुद बाई, इस हरसी तन्यों वाचिंग टेक केर, गुद बाई